N T S GAT N T S GAT Pakistan में बहुत सी यूनिवर्सिटीज़ के एडमिशन्स और बहुत सी ऑर्गेनाइजेशन के एम्प्लॉयमेंट टेस्ट के लिए एक एंट्री लेवल का टेस्ट है। बहुत सी यूनिवर्सिटीज़ और ऑर्गेनाइजेशंस इसको एक्सेप्ट करती हैं और इसकी बुनियाद पर एडमिशन्स या एम्प्लॉयमेंट ऑफ़र करती हैं। इसीलिए बहुत से तलबा इसके लिए कोशिश करते हैं कि इसमें स्कोर किया जा सके और ताकि उनका एडमिशन या एम्प्लॉयमेंट पॉसिबल हो सके। इसके साथ साथ ही तलबा इसको अपने लिए एक हर्डल भी समझते हैं कि ये एक खाम खा की चीज़ है कि जो दरमियान में आ गई है, लेकिन ऐसा नहीं है। हाँ, यकीनन ऐसा हो सकता है कि जो तलबा जिनके प्रीवियस एकेडमिक रिकॉर्ड बहुत अच्छे हैं, जिनका स्कोर प्रीवियस क्लास में बहुत अच्छा रहा, तो उनको ये फील होता है कि ये दरमियान में क्यों आ गया, क्योंकि मेरिट की बुनियाद पर उनका एडमिशन आसानी से हो सकता है। लेकिन वो तलबा जिनका स्कोर मॉडरेट है या कम है, तो वो इसको अपने लिए ब्लेसिंग समझें। गो कि इसको बहुत से लोग मुश्किल समझते हैं, लेकिन हकीकत में ये मुश्किल नहीं है। हाँ, अगर आप इसकी प्रॉपर तैयारी ना करें तो ये बहुत मुश्किल टेस्ट होगा, लेकिन अगर प्रॉपर तैयारी के साथ इसको दिया जाए तो ये एक आसान टेस्ट है। अब प्रॉपर तैयारी क्या होगी? प्रॉपर तैयारी ये है कि सबसे पहले आपको ये मालूम हो कि इस टेस्ट में आना क्या है, इसका स्ट्रक्चर क्या है, और फिर स्ट्रक्चर के जितने कंपोनेंट्स हैं उनको आप इंडिविजुअली हर एक को टाइम दें और उनकी तैयारी करें। इस वीडियो में मैंने इसके स्ट्रक्चर को डिस्कस किया है और इसके हर टाइप ऑफ क्वेश्चन की डिटेल बताई है कि आप इसको किस तरह से तैयार कर सकते हैं और इसमें डिफ़िकल्टी क्या होती है जिसको आप बआसानी थोड़ी सी मेहनत से ओवरकम कर सकते हैं। अब हम देखते हैं कि N T S GAT का कंटेंट क्या है। इसके तीन मेजर सेक्शन हैं और वो डिफरेंट कैटेगरीज़ के लिए, क्योंकि गैट की चार बेसिक कैटेगरीज़ हैं, GAT A, GAT B, GAT C और गैट डी। तो उसकी बुनियाद पर नंबर ऑफ़ क्वेश्चन हर सेक्शन के मुख्तलिफ हैं। किसी में ये फोर्टी परसेंट है, किसी में थर्टी परसेंट, फोर्टी परसेंट, इस तरह की डिवीजन्स हैं। तो लेकिन तैयारी के लेवल पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि टेन क्वेश्चन किसी सेक्शन में ज़्यादा या किसी में कम होने का मतलब ये नहीं कि आप उसकी तैयारी का लेवल कम कर देंगे। तैयारी हर लेवल के ऊपर सेम रहेगी। इसलिए इसके तीन सेक्शन कौन कौन से हैं, वो है, पहला है quantitative, यानी कि जिसको आम ज़बान में मैथ का सेक्शन कहा जाता है। फिर है verbal एबिलिटी, जिसको इंग्लिश कहा जाता है, और reasoning एबिलिटी। अक्सर लोग इसको कंफ्यूज करते हैं एनालिटिकल के साथ। एनालिटिकल इसका पार्ट है, क्योंकि इसके फर्दर reasoning एबिलिटी के फर्दर दो पार्ट हैं, Logical Reasoning और Analytical Reasoning. तो इनकी मज़ीद डिटेल हम नेक्स्ट सेक्शन में देखते हैं कि हर सेक्शन में मज़ीद किस तरह की डिवीजन्स हैं और किस टाइप के क्वेश्चन इसमें शामिल होते हैं और उनका लेवल क्या होगा। अब हम देखते हैं कि टेस्ट के हर सेक्शन को कैसे तैयार किया जा सकता है और उसकी तैयारी के लिए कितनी कोशिश करनी होगी और किस बेहतर तरीके से प्रिपेयर किया जाए कि ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर हासिल किया जा सके। सबसे पहले देखते हैं quantitative सेक्शन, यानी कि मैथ का सेक्शन। मैथ में जैसे कि अभी हमने देखा कि कौन कौन से क्वेश्चन शामिल हैं, तो सबसे पहले arithmetic के क्वेश्चन हैं। arithmetic बेस किस पे करता है? बेसिक arithmetic ऑपरेशन, यानी कि plus, multiplication, division, plus, minus और इसी तरीके से एक्सपोनेंट। एक्सपोनेंट्स मीन पावर्स। तो इनके बेसिक रूल आपको पता हो, तो इसके लिए या तो आप सबसे पहला काम ये करें कि सेवन्थ और एट्थ ग्रेड की मैथ की बुक लें और उसमें से टॉपिक्स करें, arithmetic के भी करें और वर्ड प्रॉब्लम्स भी करें, तो ये आपके लिए खासी हेल्पफुल होगी। सिर्फ फ़र्क क्या होगा कि इसमें स्ट्रेट फॉरवर्ड पूछा जाता है कि जी ये चीज़ बताएं, जबकि गैट में या किसी भी टेस्ट में क्वेश्चन थोड़ा सा सिचुएशन के साथ इस तरह से पूछा जाता है कि आपको एनालिसिस की भी ज़रूरत होती है, उसको समझने की भी ज़रूरत होती है, उसे कन्वर्ट करना पड़ता है। तो लेकिन आपकी बेस ज़रूर बन जाएगी सेवन्थ और एट्थ ग्रेड के मैथ करने से। उसके बाद इसी arithmetic को करने के लिए आप EntryTest का चैनल जो यूट्यूब पर मौजूद है इसकी बहुत ज़्यादा हेल्प ले सकते हैं, क्योंकि इसमें हर तरह के क्वेश्चन हैं जो टेस्ट में आते हैं। आप EntryTest के चैनल को पर जाकर सर्च करें arithmetic, तो arithmetic के आपको लेक्चर भी मिल जाएंगे और उसके सॉल्व क्वेश्चन की भी एक बड़ी तादाद मिल जाएगी, जहां से आप खासा लर्न कर सकते हैं। उसके बाद आता है algebra. algebra के साथ भी इसी तरह से है कि ये भी बिल्कुल बेसिक नौइयत का होता है, यानी कि इसमें कोई लंबे चौड़े ये नहीं हो सकता कि आपसे ऐसे क्वेश्चन पूछे जाएं जो एम एस सी मैथ्स में इस्तेमाल होते हैं या उस लेवल के हों, ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं होगा। इसमें भी बिल्कुल बेसिक होगा। तो इसके लिए भी आप यही काम कर सकते हैं, या तो EntryTest के चैनल पर जाकर algebra सर्च करें और लेक्चर सुनें और प्रैक्टिस क्वेश्चन करें, और इसके साथ साथ सेवन्थ और एट्थ ग्रेड का मैथ भी करें, क्योंकि इसमें दो टाइप के algebra के अंदर क्वेश्चन नज़र आएंगे, या तो अलजेब्राइक एक्सप्रेशन होंगे, तो ये एक्सप्रेशन आपको देकर या तो इससे इसकी वैल्यू एवेल्यूएट कराई जाती है या इसे सिंप्लीफाई कराया जाता है। उसके बाद आते हैं लीनियर इक्वेशंस के क्वेश्चंस। ये सिंपल इक्वेशन होती है जिसमें x के ऊपर पावर मैक्सिमम पावर वन होती है, जैसे कि five x plus three is equal to zero, ये लीनियर इक्वेशन है। तो इस टाइप के क्वेश्चन होते हैं। इसमें भी आपको बेसिक algebra के रूल चाहिए कि आप अगर इसको इस साइड पर ले जाएंगे तो ये माइनस हो जाएगा, माइनस है तो प्लस हो जाएगा, अगर मल्टीप्लाई हो रही है कोई चीज़ तो दूसरे साइड पर जाकर डिवाइड हो जाएगी। इस तरह के बेसिक रूल और इसको सॉल्व करने के लिए प्रैक्टिस की ज़रूरत है। आप क्वेश्चंस करें।
और हिडन जो इसमें चीज़ें मौजूद हैं उनको एक्सप्लोर करने के लिए जब आप प्रैक्टिस क्वेश्चन करेंगे तो आपके सामने कुछ चीज़ें ऐसी भी आएंगी जो आपको पहले पता नहीं होंगी, तो इसलिए प्रैक्टिस भी ज़रूरी है। तो मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा कि आप यूट्यूब पर, यानी कि मैं डायरेक्ट एड्रेस भी लिख देता हूँ, YouTube dot com slash N T test, इसके फ़ौरन बाद इसके साथ ही कैट लगा लें। तो आप इसको लिखने के बाद एंटर करेंगे तो आप डायरेक्ट इस चैनल पर पहुंच जाएंगे और यहाँ पर जाकर आप हर टॉपिक को सर्च करें, आपको हर टॉपिक मिलेगा और उसके लेक्चर्स भी होंगे और उसके साथ ही प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी होंगे। तो इस तरीके से आपको कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वरना तो बुक्स भी अवेलेबल हैं। मेरी अपनी लिखी हुई बुक है मौजूद मार्केट में, आप किसी भी बड़े बुक स्टॉल से ले सकते हैं, वो आपको मिल जाएगी, मेरे नाम से मिल जाएगी। या आप गैट स्मार्ट ब्रेन, मेरी सीरीज़ का नाम है स्मार्ट ब्रेन, तो ये बुक भी आप ले सकते हैं, इसमें भी ये चीज़ें मिल जाएंगी। उसके बाद आता है वर्ड प्रॉब्लम। वर्ड प्रॉब्लम्स, अब वर्ड प्रॉब्लम्स में क्या होता है, आपको एडवांस क्वेश्चन नज़र आते हैं, लेकिन होता क्या है, बेसिकली क्या हो रहा है कि इसमें वही arithmetic होता है और वही algebra होता है। सिर्फ क्या है कि आपको एक स्टेटमेंट में छुपा कर क्वेश्चन दिया जाता है, आपको एक सिचुएशन क्रिएट करके दी जाती है जिसको एनालाइज करके आप कन्वर्ट करते हैं, उसको ट्रांसलेट करते हैं मैथ में, और उसके बाद उसे वही जैसे कि आप arithmetic और algebra में करते हैं उसी तरीके से वो सॉल्व हो जाएगा। असल प्रॉब्लम यह है कि सिचुएशन को अंडरस्टैंड किया जाए कि उसने सिचुएशन क्या दी है, फिर उसे मैथ में ट्रांसलेट किया जाता है और उसे सॉल्व कर लेते हैं। तो असल जो प्रॉब्लम है ना उसकी एनालिसिस में आता है। जब आप उसे एनालाइज करते हैं तो यहाँ गलती होती है कि आप उसे गलत समझ लेते हैं, तो तब वो गलत हो सकता है। अदरवाइज एक दफ़ा वो मैथ में कन्वर्ट हो जाए तो वो बिल्कुल बेसिक नौइयत का मैथ होता है, तो वो फ़ौरन ही सॉल्व हो जाता है। इसके लिए भी आपको प्रैक्टिस की ज़रूरत होगी। आप इसको हर टॉपिक को पढ़ें। मसलन एवरेज, एवरेज का एक पूरा टॉपिक है, तो आप एवरेज का टॉपिक यूट्यूब के चैनल एंटी टेस्ट पे सर्च करें, ये आपको मिल जाएगा। रेशोज़ का टॉपिक है वो भी मिल जाएगा, परसेंटेज है ये भी मौजूद है। यानी कि जो टॉपिक्स मैंने अभी आपको लिस्ट दी थी हर टॉपिक मिल जाएगा। आप उसको वहाँ से लेसन भी लें और प्रैक्टिस क्वेश्चन भी करें। अगर फर्दर आपको हेल्प की ज़रूरत है, कोई भी ऑनलाइन क्लास ज्वाइन कर सकते हैं या फिज़िकल क्लास ज्वाइन कर सकते हैं, लेकिन इस चैनल से काम करने के बाद आपको कम ज़रूरत होगी। कैट ऑनलाइन भी अवेलेबल है, जो एक अरसे से, ये सिर्फ कोरोना से की वजह से नहीं बल्कि एक अरसे से तकरीबन टेन ईयर से ऑनलाइन क्लासेस जो है ना वो कंडक्ट करते हैं, तो इसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। आप इसके लिए मैं एड्रेस लिख देता हूँ, आप इस एड्रेस पे जाकर इंफॉर्मेशन ले सकते हैं, या फिर आप इस ईमेल पर आप एड्रेस करके इंफॉर्मेशन ले सकते हैं, या फिर आप यहाँ से फ़ोन करके इस नंबर पर फ़ोन करके भी इंफॉर्मेशन ले सकते हैं ऑनलाइन क्लासेस के लिए। लेकिन अगर आप क्लास ज्वाइन नहीं कर, करना चाहते तो कोई मसला नहीं है, आप इस चैनल को यूज़ करें, इस पे आपको हर चीज़ मिल जाएगी, तमाम लेक्चर्स मिल जाएंगे और प्रैक्टिस क्वेश्चन भी मिल जाएंगे।
तो जितने टॉपिक भी आपके हैं वो सारे मौजूद हैं। उसके बाद आते हैं verbal सेक्शन की तरफ। अब verbal सेक्शन तीन तरह के क्वेश्चन पर मुश्तमिल है। Number one, reading. अब आप देखें कि इसमें अगर आप कहें कि इसके लिए बहुत ज़्यादा इंग्लिश की ज़रूरत है तो नो, ज़्यादा इंग्लिश की ज़रूरत नहीं है, आपको रीडिंग करनी आनी चाहिए। अगर किसी की रीडिंग स्ट्रॉन्ग है और वो इंग्लिश लिखी हुई समझ लेता है तो verbal सेक्शन इतना कोई मुश्किल नहीं होगा, क्योंकि बेसिक प्रॉब्लम, असल जो प्रॉब्लम है वो होता ही इसमें है कि आपको अंडरस्टैंडिंग नहीं हो रही होती कि क्या लिखा है। अगर आपकी रीडिंग पावर सही है, आप अंडरस्टैंड कर लेते हैं कि इंग्लिश में क्या लिखा है, तो reading comprehension हो या कोई और सेक्शन हो, वो कंपैरेटिवली आसान लगते हैं। तो reading comprehension के लिए बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है। इसके लिए आप मुख्तलिफ बुक्स लें या ऑनलाइन मटेरियल यूज़ करें, तब आपकी reading comprehension बढ़ सकती है। लेकिन ये बात जहन में रखें कि reading comprehension यानी कि रीडिंग की जो हैबिट है या रीडिंग की जो कंप्रीहेंशन है वो ओवर टाइम डेवलप होती है, तो एक दो महीने में इसमें इतना ज़्यादा चेंज नहीं लाया जा सकता। तो इसके लिए आप डिफरेंट स्ट्रेटजीज इस्तेमाल करते हैं और प्रैक्टिस इस कदर करते हैं कि reading comprehension आपको पढ़ते पढ़ते थोड़ी थोड़ी समझ आ जाए ताकि आप क्वेश्चन करने लगें। तो इसके लिए प्रैक्टिस की ही स्पेशली ज़रूरत होती है। फिर दूसरे सेक्शन है जो ग्रामर बेस है। अब ग्रामर बेस दो टाइप के क्वेश्चन इसमें शामिल हैं। एक तो सीधा सीधा sentence correction है, sentence correction बगैर ग्रामर के हो ही नहीं सकता, तो ग्रामर यहाँ इस्तेमाल होगी। प्लस ये कि सम टाइम सेंटेंस कंप्लीशन में भी ग्रामर के क्वेश्चन नज़र आ जाते हैं। तो इसलिए इन दोनों सेक्शन में ग्रामर का इस्तेमाल होता है और ग्रामर के लिए आपको बेसिक चीज़ें पता होना चाहिए। इसके लिए आप एक तो रिव्यू करें पूरी ग्रामर को, कि अब ये नहीं है कि आप ग्रामर की एक बुक लें और वो उसमें से पूरा कोर्स ग्रामर का करने बैठ जाएं, ये नहीं होगा। इतनी डीप ग्रामर की ज़रूरत नहीं है। आप अगर दस बेसिक टॉपिक्स कर लें तो ग्रामर के लिए काफ़ी होते हैं। मसलन कौन से टॉपिक्स हैं? नंबर वन पैरेलल स्ट्रक्चर, ये टॉपिक आपको आना चाहिए। नंबर टू एग्रीमेंट, एग्रीमेंट यानी कि सब्जेक्ट एंड वर्ब, इनका agreement. Number three dangling modifiers, noun, pronoun, idioms, prepositions. Seventh पर है कंपैरिजन्स। एट्थ वॉइसेस, वॉइसेस यानी कि active voice, passive voice, direct and indirect speech और वर्ब टेंस। ये टॉपिक्स, लेकिन ये फाइनल नहीं है, ये मेजर टॉपिक्स हैं जो ज़्यादातर टेस्ट में आपको नज़र आएंगे कि इनसे मुतालिक क्वेश्चन ज़्यादा होते हैं, लेकिन ये फाइनल नहीं है। ग्रामर बहुत बड़ी है, लेकिन आप इनसे ज़्यादा करेंगे तो बहुत ज़्यादा लोड होगा और क्वेश्चन ज़ाहिर है इतने ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आते कि इसी से पास फेल डिटरमिन हो जाए। तो आप अगर इन टॉपिक्स को कर लेते हैं तो आप ये समझें कि आप कम अज़ कम नाइन्टी परसेंट से ज़्यादा क्वेश्चन तो सॉल्व कर लेंगे। और और अगर आप ग्रामर लेके बैठ जाएँ तो वो तो पूरे साल नहीं ख़त्म होगी और ग्रामर के बहुत से टॉपिक्स हैं।
तो वो इतने सारे टॉपिक इस शॉर्ट पीरियड में पॉसिबल नहीं होते। जो टेस्टों में कॉमनली चीज़ें आती हैं वो यही होती हैं जो आपको मुख्तलिफ टेस्टों में नज़र आएंगी, इंक्लूडिंग गैट, इवन के इंटरनेशनल टेस्ट में भी यही कुछ चीज़ें पाई जाती हैं। ज़्यादातर क्वेश्चन इन्हीं से मुतालिक होते हैं। उसके बाद जो थर्ड टाइप है वो है वोकेबलरी बेस, यानी कि ये तीन सेक्शन हैं vocabulary base. Number one is the analogies, जो वर्ड पेयर के नाम से भी मशहूर हैं। नंबर टू antonyms, जिसमें अपोजिट मीनिंग के वर्ड के बारे में आपसे पूछा जाता है। नंबर थर्ड synonyms, यानी कि सिमिलर वर्ड्स जिनके मीनिंग सिमिलर हों। वर्ड पेयर में आपको एक पेयर ऑफ वर्ड दिया जाता है जो कि लॉजिकली कनेक्टेड होता है, उनमें कोई लॉजिकल रिलेशनशिप पाया जाता है। उस रिलेशन पर बेस करते हुए आप चॉइसेस में से देखते हैं कि कौन सा ऐसा है जिसमें सिमिलर रिलेशन पाया जाता है। इस इन तीनों सेक्शंस के लिए भी आपको इंट्रोडक्शन लेना चाहें या स्टडी करना चाहें तो एंटी टेस्ट के चैनल पर जाएं और ये सेक, ये सेक्शन तलाश करें तो आपको ये तमाम मिल जाएंगे, इंक्लूडिंग प्रैक्टिस क्वेश्चंस। अब इसको तैयार कैसे करें? एक तो आप लेसन ले लेंगे, ठीक है, आप लेसन ले लिए, उससे आपको लॉजिकल हैंडलिंग समझ आ जाएगी कि इसमें लॉजिकली हम कैसे हैंडल करते हैं इन क्वेश्चंस को। लेकिन जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है वो ये कि जब तक आपको वर्ड के मीनिंग नहीं आएंगे तो लॉजिकल हैंडलिंग खाक होगी। जब आपको मीनिंग ही नहीं आते तो उसे आप कैसे कनेक्ट कर लेंगे कि इसका आप दूसरे लफ्ज़ के साथ क्या ताल्लुक है। तो इसलिए सबसे पहले आपको अपनी वोकेबलरी यानी कि वर्ड मीनिंग इंक्रीज़ करनी पड़ेगी। वोकेबलरी इंक्रीज़ किए बगैर ये तीनों सेक्शन पॉसिबल नहीं हैं। तो इसके लिए या तो आप लिस्ट, मुख्तलिफ लिस्ट मिल जाती हैं, मसलन आप N T test dot com से ले लें, वहाँ पर वर्ड लिस्ट मौजूद है इस साइट के ऊपर, और यहाँ से आपको ये लिस्ट मिल जाती है, आप उन्हें याद करें। या फिर डायरेक्ट ये होता है कि आप analogies, antonyms, synonyms के क्वेश्चन करें और उसमें जो वोकेबलरी आती है आप साथ साथ उन्हें याद करते जाएं। तो इसके लिए आपको ऑनलाइन हेल्प भी ले सकते हैं या फिर आपको बुक्स की ज़रूरत होगी तो बुक बुक परचेज़ करनी पड़ेगी जिसमें बहुत से analogies, antonyms और synonyms के क्वेश्चन हों, तो आप उस उन क्वेश्चन को सॉल्व करें और उनमें जो वोकेबलरी आ रही है उसको याद करते जाएं। तो इससे आपको लोड कम पड़ता है और डायरेक्ट क्वेश्चन जो पाकिस्तान में इधर उधर आपको नज़र आएंगे उनकी वोकेबलरी आपको याद हो जाएगी, तो ये लोड कम होगा। लेकिन अगर आप बहुत अच्छी तैयारी करना चाहते हैं और चाहते हैं कि आपका स्कोर जो है वो नब्बे परसेंट से भी ज़्यादा हो या कम अज़ कम बेहतर पोजीशन के अंदर स्कोर कर सकें, तो उसके लिए बेहतर यह है कि फिर आप लिस्ट ही याद करें कि ये वाले क्वेश्चंस करके इसके अंदर मौजूद वोकेबलरी पे भी करें, प्लस ये कि आप अपनी वर्ड लिस्ट की मदद से वोकेबलरी को इम्प्रूव करें। लास्ट में आता है सेंटेंस कंप्लीशन यानी कि फिल इन the blanks. इसकी दो टाइप्स होती हैं। नंबर वन में ये होती हैं ग्रामर बेस, यानी कि कोई ग्रामेटिकल मेथड से फिलिंग होगी, और सेकंड मेथड है वोकेबलरी बेस। यहाँ पर आपसे ऐसे होते हैं, ऐसे चॉइसेस दी जाती हैं जो मिलते जुलते अल्फाज होते हैं और आपने to the point vocabulary fit करनी होती है। अब इसके साथ साथ इन दोनों टाइप्स के अलावा इसमें किसी कदर लॉजिक भी मौजूद होती है कि बाज़ क्वेश्चन बिल्कुल ऐसे होते हैं कि लॉजिकली यहाँ पे पॉजिटिव कैनोटेशन का वर्ड आना है या नेगेटिव कैनोटेशन का वर्ड आना है, उसकी बेस पे आप चॉइसेस में से कोई ऑप्शन चूज़ करते हैं। तो इसके लिए तैयारी की भी ज़रूरत होती है और वोकेबलरी की भी। लेकिन अच्छी बात यह है कि जो वोकेबलरी आप analogies, antonyms और synonyms के लिए करेंगे वो इसके लिए भी है, और इसी तरीके से ग्रामर जो आप sentence correction के सेक्शन के लिए करेंगे वो ग्रामर इसके अंदर भी इस्तेमाल हो जाएगी। तो इसमें सिर्फ यह है कि थोड़ी सी अगर प्रैक्टिस कर ली जाए और बाकी सेक्शन आप प्रॉपर तैयार कर रहे हैं तो ये खुद ब खुद तैयार हो जाता है। सिर्फ लॉजिक की प्रैक्टिस करें और क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करें तो ये सेक्शन आप आसानी के साथ तैयार कर लेंगे। उसके बाद आता है reasoning का सेक्शन। Reasoning के सेक्शन को अमूमन मुश्किल समझा जाता है, लेकिन मेरे एक्सपीरियंस में ये है कि मैं जब क्लास में पढ़ा रहा होता हूँ तो स्टूडेंट्स को कुछ देर बाद ही, यानी कि एक दो दिन बाद ही अंदाज़ा होता है कि ये सेक्शन बेसिकली सबसे आसान है। इसमें ना तो मैथ की ज़रूरत है, ना वोकेबलरी को याद करने की ज़रूरत है। तो ये सिर्फ आपने अंडरस्टैंड करना है एक सिचुएशन को, ना इसकी ज़रूरत है ना इसकी ज़रूरत है। आपने एक सिचुएशन को, जो दी गई सिचुएशन है उसे अंडरस्टैंड करना है और उसकी बेस के ऊपर आपने क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। जब आपको Analytical Reasoning के बेसिक क्वेश्चन की अंडरस्टैंडिंग होती है कि बेसिक रूल कौन से अप्लाई हो रहे हैं और किस वर्ड्स के हम क्या मीनिंग लेते हैं, अगर एक चीज़ एक के बाद आती है तो दूसरी की चीज़ के लिए क्या रूल हम इस्तेमाल करेंगे, कौन सी लॉजिक इस्तेमाल होती है, जैसे ही आपको वो अंडरस्टैंड होती है तो पता लगता है कि Analytical Reasoning के क्वेश्चन बेसिकली आसान होते हैं। सिर्फ इसमें इशू किस चीज़ का आता है, टाइम का, कि आपको देर लगती है, लेकिन ये मैनेजेबल है। इसको मैनेज कैसे किया जा सकता है कि आप तो एक तो ये कि थोड़ी सी प्रैक्टिस करने के बाद खुद ब खुद टाइम कम होना शुरू हो जाता है पर क्वेश्चन, क्योंकि आपको उसकी लॉजिक जल्दी समझ आना शुरू होती है। फिर दूसरा ये कि जब आप ज़्यादा प्रैक्टिस करते हैं तो खुद ब खुद टाइम कम हो रहा होता है, और इसको टाइम को मैनेज करने का तरीका ही यही होता है कि आप प्रैक्टिस करें। तो इसके लिए आप मुख्तलिफ बुक से क्वेश्चन लें या फिर NTTest के चैनल में भी तकरीबन हंड्रेड के करीब क्वेश्चन सॉल्व किए हुए हैं वीडियोस के अंदर, तो वो आप उन्हें देखें और उन क्वेश्चन को सॉल्व करें तो वो भी हो जाएंगे। वरना N T test dot com ये जो वेबसाइट है इस पर चले जाएं, यहाँ पर आपको Analytical Reasoning के बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व किए होंगे, बल्कि इस पर टेन ग्रैंड टेस्ट यानी कि फुल gat के दस टेस्ट मौजूद हैं सॉल्व किए हुए।
तो आप यहाँ से भी हेल्प ले सकते हैं EntryTest dot com से। अच्छा, उसके बाद इसका सेकंड पार्ट है Logical Reasoning. अगर आप कहें कि टेस्ट में थोड़ी सी कोई चीज़ तो थोड़ी बहुत स्टूडेंट्स को मुश्किल लगनी चाहिए, वो Logical Reasoning है, क्योंकि इसके लिए एक तो इंग्लिश का बहुत अच्छा होना ज़रूरी है, दूसरा लॉजिकल उसकी जो कम्बिनेशन है उनकी अंडरस्टैंडिंग होना भी ज़रूरी है। लेकिन दूसरी अच्छी बात यह है कि इसके क्वेश्चन बहुत थोड़े से होते हैं, तो चार पांच क्वेश्चन या मैक्सिमम आठ क्वेश्चन अगर इसमें से हैं तो आप अगर थोड़ी बहुत प्रैक्टिस कर लें तो उसमें पाँच छः क्वेश्चन तो सही हो ही जाते हैं। लेकिन अगर आप इसकी प्रॉपर तैयारी करें तो सारे क्वेश्चन भी सही हो सकते हैं। तो इसकी तैयारी करने के लिए यह है कि आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी और उसके साथ साथ वोकेबलरी जो आपने याद किया वो भी इसमें इस्तेमाल होगी और उसके साथ साथ ग्रामर भी इस्तेमाल होगी, और मज़ीद ये कि आपको लॉजिकली चीज़ों के कनेक्शंस को समझने के लिए किसी कदर लॉजिक भी पढ़नी पड़ेगी, तो उसके बाद ये सेक्शन हो सकता है। लेकिन इसकी प्रैक्टिस करें तो बग़ैर लॉजिक को अंडरस्टैंड किए थोड़ा बहुत अंडरस्टैंडिंग पैदा हो जाती है प्रैक्टिस से, और उसके बाद ये क्वेश्चन होना शुरू हो जाते हैं। ये था N T S GAT की तैयारी के लिए एक मुख्तसर सा खाका कि उसका स्ट्रक्चर क्या है और उसमें किस टाइप के क्वेश्चन शामिल हैं। इसके हर सेक्शन की डिटेल और तैयार करने का तरीका और उसमें कौन सी चीज़ें छुपी हुई हैं जो आपको मालूम होनी चाहिए ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर कर सकें और आसानी से हर सेक्शन को तैयार कर सकें। तो हर सेक्शन की अलहदा एक वीडियो है मौजूद है जो आप देख सकते हैं और जान सकते हैं कि हर सेक्शन में और हर टाइप ऑफ क्वेश्चन में क्या क्या चीज़ें ऐसी हैं जो आपको मालूम होनी चाहिए ताकि आप उसको प्रॉपरली तैयार कर सकें, और सोर्स ऑफ क्वेश्चंस क्या होना चाहिए और कितना टाइम किस सेक्शन को देना चाहिए और किसको आप कम से कम टाइम के अंदर तैयार कर सकते हैं। तो इसके लिए आप देखिए next videos EntryTest channel में।